दोस्तों, मार्केट में अभी बहुत सारा ऐप आपको लोन प्रोवाइड कर रहा है। इसी में एक Home Credit है, यहाँ से भी आप Personal Loan ले सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ लोन लेने के लिए eligibility क्राइटेरिया क्या है, इंटरेस्ट रेट आपको क्या लगेगा, साथ में हम डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी बात करेंगे और एक छोटा सा ईएमआई कैलकुलेट करके भी मैं आप सभी को बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बेसिक सा कुछ चीज़ें जान लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों इंटरेस्ट रेट आपका तेरह परसेंट से शुरू है। अब ये डिपेंड करता है कि किस तरह से आपका सिविल स्कोर है। यहाँ पर अमाउंट की अगर बात करते हैं लोन का, तो मिनिमम दस हज़ार रुपये से शुरू है। दस हज़ार रुपये से लेकर के पाँच लाख रुपए तक का लोन यहाँ से आप ले सकते हैं। समय की अगर हम बात करें तो मिनिमम आपका नौ महीना है और मैक्सिमम आपका साठ महीना है, यानी नौ महीने से लेकर के साठ महीने तक का लोन आप ले सकते हैं। प्रोफेशन की अगर हम बात करते हैं तो सैलरीड पर्सन है तो भी आप लोन ले सकते हैं, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो भी आप लोन ले सकते हैं। इसके बाद एज अगर हम देखें तो मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 60 साल है। इसके बीच में आपका एज होना चाहिए, तभी आप लोन लेने के लिए एलिजिबल रहेंगे। इसके आगे है मंथली इनकम, तो मंथली इनकम मिनिमम आपका पच्चीस हज़ार रुपये होना चाहिए। मैक्सिमम आपका मंथली इनकम जितना भी हो, लेकिन मिनिमम आपका पच्चीस हज़ार रुपये होना चाहिए। प्रोसेसिंग फ़ी भी यहाँ पर लगता है, तो processing fee up to five percent loan amount का यहाँ पर प्रोसेसिंग चार्ज है। इसके आगे दोस्तों सबसे जो इम्पोर्टेंट है लोन लेने का वो है क्रेडिट स्कोर। अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा रहेगा तभी ये सब ऐप आपको लोन प्रोवाइड करेगा। अब क्रेडिट स्कोर कितना होना चाहिए, तो 650 प्लस आपका क्रेडिट स्कोर होना चाहिए। अब इसके आगे अगर हम बात करते हैं दोस्तों डॉक्यूमेंट्स का, तो डॉक्यूमेंट्स में अगर आप देखते हैं तो आईडी प्रूफ के लिए आपके पास पैन कार्ड होना ज़रूरी है। पैन कार्ड रहेगा तभी आप लोन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसके आगे है रेसिडेंस प्रूफ, यानी आपका एड्रेस प्रूफ। तो एड्रेस प्रूफ के लिए आपके पास passport, Aadhaar card, driving licence, अगर इन तीनों डॉक्यूमेंट्स में कोई एक डॉक्यूमेंट्स आपके पास है तो आपका एड्रेस प्रूफ हो जाएगा। इसके आगे अगर हम बात करें तो तीन महीने का यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट में लगेगा, जिसमें आपका इनकम प्रूफ रहेगा कि आपका इनकम कहाँ से है। इसके आगे अगर आप सैलरीड पर्सन हैं, अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं इंडिविजुअल पर्सन, तो तीन महीने का सैलरी स्लिप यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है, सैलरी स्लिप यहाँ पर आपको लगेगा। और एक और डॉक्यूमेंट है कैंसल चेक यहाँ पर लगता है, तो एक आपका कैंसिल चेक चाहिए। अब दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे एक छोटा सा ईएमआई कैलकुलेशन। तो यहाँ पर हमने दो लाख रुपए का लोन सेलेक्ट किया है दो सालों के लिए। अगर दो लाख रुपया का लोन हम दो सालों के लिए लेते हैं तो एवरी मंथ आपका ईएमआई दस हज़ार एक सौ एक रुपये लगेगा। अब इसमें कितना इंटरेस्ट लगेगा वो भी आपको जानना ज़रूरी है। तो इंटरेस्ट के लिए मैंने एक और वेबसाइट पर जाकर के चेक किया है दो लाख दो सालों के लिए, तो यहाँ पर इंटरेस्ट रेट उन्नीस पॉइंट उनतीस परसेंट यहाँ पर इंटरेस्ट रेट यहाँ पर पे करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मंथली ईएमआई दस हज़ार एक सौ दस रुपये है। टोटल यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दो लाख रुपया का लोन ले रहे हैं, इसमें आपका इंटरेस्ट बयालीस हज़ार छः सौ अड़तीस रुपया लगेगा, यानी टोटल आप पे करेंगे दो लाख बयालीस हज़ार छः सौ अड़तीस रुपये। Home Credit में इंटरेस्ट रेट थोड़ा हाई रहता है। अब आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि यहाँ से लोन लेना सही है या फिर किसी अदर ऐप या बैंक से लोन लेना सही है।